Hello friends, welcome to educational insight. दोस्तों, मुख्यमंत्री फेलोशिप कार्यक्रम के तहत आप करें आवेदन और अगर आप बेरोजगार हैं तो आपको शोधार्थी बनने का मौका मिलेगा। और ना केवल शोधार्थी होंगे आप, बल्कि एक पूर्णकालिक कार्यक्रम का अभिन्न हिस्सा बनेंगे। और आपको दोस्तों चालीस हज़ार तो तनख्वाह मिलनी ही है, एक सम्मानित वेतन मिलेगा। इसके अलावा दस हज़ार मोबिलिटी अलाउंस मिलेगा, पंद्रह हज़ार टेबलेट के लिए, यानी पचपन हज़ार रुपये दोस्तों आपको मिलने हैं। आइए दोस्तों देखते हैं कि मुख्यमंत्री फेलोशिप कार्यक्रम के तहत आप आवेदन कैसे कर सकते हैं और उसकी पात्रता और सेवा शर्तें, पूरी की पूरी बातें आपके सामने दोस्तों हूबहू रखेंगे। आप वीडियो पे बने रहें, बिल्कुल आपको स्किप नहीं करना है। दोस्तों हम बात करते हैं लखनऊ से, यही कि युवाओं को सरकार के साथ नीति प्रबंधन, क्रियान्वयन, अनुश्रवण के कार्यों में सहभागिता का खास मौका देने के उद्देश्य से शुरू की गई मुख्यमंत्री फेलोशिप कार्यक्रम के लिए आवेदन 24 अगस्त तक किया जा सकता है। नियोजन विभाग के सचिव श्री आलोक कुमार ने बताया कि ऑनलाइन आवेदन दोस्तों यहाँ पे दिया गया है कि ऑनलाइन जो आपको आवेदन करना है वो एड्रेस दिया गया हुआ है, H double T P double dot slash C M fellowship dot U P S D C dot G O V dot I N पर 10 अगस्त से शुरू हो चुका है। चयनित युवाओं द्वारा प्रदेश के 100 आकांक्षात्मक विकास खंडों में केंद्र व राज्य सरकार द्वारा संचालित सभी योजनाओं का समवर्ती मूल्यांकन किया जाएगा। यही नहीं, शोधार्थियों द्वारा योजनाओं के संचालन में आ रही चुनौतियों के निराकरण तथा योजनाओं से जनमानस को अपेक्षित लाभ पहुंचाने हेतु सुझाव भी लिए जाएंगे। साथ ही योजना से संबंधित नीति निर्धारण, योजना संरचना एवं योजना के कार्यान्वयन से संबंधित कार्यों में प्रतिभाग किया जाएगा। माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ की सीधी निगरानी वाले आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम में नियुक्त होने वाले इन शोधार्थियों को पारिश्रमिक के रूप में रुपया तीस हजार प्रति माह की दर से भुगतान किया जाएगा। पारिश्रमिक के अतिरिक्त भ्रमण के लिए रुपया दस हजार प्रति माह भुगतान किया जाएगा और टैबलेट खरीद के लिए एक मुश्त रुपया पंद्रह हजार भी उपलब्ध कराए जाएंगे। साथ ही यथासंभव विकास खंड में ही आवासीय सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। सीएम फेलोशिप के लिए तय मानकों में कृषि, ग्रामीण विकास, पंचायती राज एवं संबद्ध क्षेत्र, वन, पर्यावरण एवं जलवायु, शिक्षा, स्वास्थ्य, स्वच्छता, पोषण एवं कौशल विकास, ऊर्जा एवं नवीनीकरणीय नवीकरण ऊर्जा पर्यटन एवं संस्कृति, data science, artificial intelligence, IT, ITES, जैव प्रौद्योगिकी, machine learning, data governance, banking, वित्त एवं राजस्व, लोकनीति एवं गवर्नेंस सेक्टर की युवा आवेदन कर सकते हैं। विस्तृत जानकारी दोस्तों यहाँ पे दिया गया है, S double T P slash planning U P dot N I C dot I N पर ली जा सकती है। अब माननीय मुख्यमंत्री का फेलोशिप कार्यक्रम के दिशा निर्देश गाइडलाइंस हम पूरी आपको बताने जा रहे हैं। मुख्यमंत्री फेलोशिप कार्यक्रम का उद्देश्य प्रदेश के युवाओं को सरकार के साथ नीति, प्रबंधन, क्रियान्वयन, अनुसरण के कार्यों में सहभागिता का विशिष्ट अवसर प्रदान करना है। प्रदेश सरकार को इस कार्यक्रम के अंतर्गत चयनित शोधार्थियों की ऊर्जा, प्रौद्योगिकी के प्रति उनके जुनून और युवाओं के नए दृष्टिकोण का आकांक्षात्मक विकास खंड जो कि संलग्नक में दिया गया है, में विभिन्न योजनाओं के कार्यान्वयन तथा भविष्य की आवश्यकता के अनुरूप योजना संरचना में लाभ प्राप्त होगा। यह कार्यक्रम एक पूर्णकालिक कार्यक्रम होगा तथा चयनित अभ्यर्थियों से अपेक्षा होगी कि फेलोशिप अवधि के दौरान शोधार्थी द्वारा किसी प्रकार का अन्य रोजगार या सेवा अथवा पूर्णकालिक अध्ययन नहीं किया जाएगा। फेलोशिप कार्यक्रम के लिए प्रतिष्ठित संस्थानों में निम्नलिखित क्षेत्रों में अध्ययन करने वाले विद्यार्थियों या शोधार्थियों का चयन किया जाएगा। अब ख़ास तौर पे जो आपकी फील्ड है वो यही होनी चाहिए, तभी आपका दोस्तों इसमें सिलेक्शन होगा। वो फील्ड दोस्तों क्या है, आपके सामने जो महत्वपूर्ण फील्ड है वो आपके सामने दोस्तों हम रख रहे हैं। पहला यहाँ पे जो पॉइंट्स दिया गया है वो दोस्तों कृषि का क्षेत्र है। पहला जो आपका क्षेत्र है वो दोस्तों कृषि का क्षेत्र है, कृषि, ग्रामीण विकास, पंचायती राज एवं संबद्ध क्षेत्र। दूसरा वन, पर्यावरण और जलवायु। तीसरा शिक्षा, स्वास्थ्य, स्वच्छता, पोषण एवं कौशल विकास। चौथा ऊर्जा एवं नवीकरणीय ऊर्जा। पांचवा पर्यटन एवं संस्कृति। छठवां data science, artificial intelligence, IT, ITES, जैव प्रौद्योगिकी, मशीन लर्निंग, डाटा गवर्नेंस आदि। सातवां बैंकिंग, वित्त एवं कर राजस्व और आठवां लोकनीति एवं गवर्नेंस। आवश्यकता अनुसार अन्य क्षेत्र भी विचारणीय हो सकते हैं। अब पात्रता जो कि महत्वपूर्ण विषय है, कार्यक्रम में चयन हेतु अभ्यर्थियों को नियोजन विभाग की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन करना होगा। अभ्यर्थियों की पात्रता निम्नवत होगी। प्रमुख संस्थानों या विश्वविद्यालयों से प्रथम श्रेणी या न्यूनतम 60% अंकों के साथ स्नातक हों अथवा उच्च शैक्षिक योग्यता हो। दूसरा, हिंदी या देवनागरी लिपि भाषा बोलने एवं लिखने में कुशल होना। तीसरा, आवेदन पत्र में सूचीबद्ध किसी भी क्षेत्र में प्रासंगिक कार्य अनुभव, फेलोशिप से संबंधित विषयक क्षेत्र विषयक लेख, प्रकाशन, नीति पत्रों, शोध पत्रों, मूल्यांकन, परियोजनाओं और योजनाओं के अनुसरण आदि से संबंधित क्षेत्र में कार्य करने का अनुभव तथा उक्त कार्य करने का साक्ष्य उपलब्ध कराया जाना। चौथा बिंदु है, आवेदकों के पास उत्कृष्ट कंप्यूटर कौशल तथा इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी अनुप्रयोगों पर काम करने की क्षमता तथा संचार कौशल भी होना चाहिए। डेटा एनालिसिस में अनुभवी अभ्यर्थी को वरीयता दी जा सकती है। पांचवा है, अभ्यर्थियों को फील्ड वर्क में कार्य करने का इच्छुक होना अनिवार्य है। आयु सीमा, आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि को उम्मीदवार की अधिकतम आयु 40 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। अब भूमिका एवं उत्तरदायित्व तो क्या मिलेंगे? इस कार्यक्रम के अंतर्गत आकांक्षात्मक विकासखंड जो कि दिए हैं, हेतु शोधार्थियों का चयन किया जाएगा। कार्यक्रम अवधि के दौरान शोधार्थियों द्वारा जिला अधिकारी तथा मुख्य विकास अधिकारी के पर्यवेक्षण में कार्य किया जाएगा। तो दोस्तों, डायरेक्ट सुपरविजन रहेगा, किसका रहेगा? आपको जो काम करना है वो डायरेक्ट उसके सुपरविजन यानी सुपरवाइजरी जो ऑफिसर्स होंगे वो जिला अधिकारी महोदय और मुख्य विकास अधिकारी महोदय। शोधार्थी द्वारा आकांक्षात्मक विकास खंड में केंद्र या राज्य सरकार द्वारा संचालित समस्त योजनाओं का समवर्ती मूल्यांकन कार्य उप जिला अधिकारी एवं खंड विकास अधिकारी से समन्वय करते हुए किया जाएगा तथा उक्त कार्य के प्रभावी संपादन हेतु योजनाओं का सर्वेक्षण, अध्ययन, प्राथमिक आंकड़ों का संकलन, अनुश्रवण का कार्य किया जाएगा। शोधार्थी द्वारा योजनाओं के संचालन में आ रही चुनौतियों के निराकरण तथा योजनाओं से जनमानस को अपेक्षित लाभ पहुँचाने हेतु सुझाव प्रस्तुत किए जाएँगे। साथ ही शोधार्थी द्वारा योजना से संबंधित नीति निर्धारण, योजना संरचना एवं योजना के कार्यान्वयन से संबंधित कार्यों में प्रतिभाग किया जाएगा। शोधार्थियों द्वारा योजनाओं के संचालन हेतु आवश्यक डाटा को रियल टाइम संग्रहण एवं विश्लेषण के लिए एकत्र किया जाएगा। उक्त कार्य संपादित किए जाने हेतु शोधार्थियों को टैबलेट उपलब्ध कराया जाएगा अथवा टैबलेट क्रय के लिए किए जाने हेतु उन्हें एक मुफ्त धनराशि उपलब्ध कराई जाएगी। कार्य की रिपोर्टिंग, उपरोक्त कार्य के अतिरिक्त शोधार्थी द्वारा संपादित गतिविधियों के संबंध में निम्नलिखित रिपोर्ट प्रस्तुत की जाएगी। अब जो शोधार्थी रहेगा वो क्या रिपोर्ट प्रस्तुत करेगा? मासिक प्रगति रिपोर्ट, जिसमें शोधार्थी द्वारा नीति एवं योजना कार्यान्वयन की चुनौतियों और योजना के प्रति नागरिकों के दृष्टिकोण का उल्लेख किया जाएगा। दूसरा, त्रैमासिक प्रगति रिपोर्ट एवं प्रस्तुतिकरण की समीक्षा सचिव नियोजन विभाग द्वारा की जाएगी। तीसरा, वार्षिक रिपोर्ट और प्रस्तुतिकरण, जिसके आधार पर शोधार्थी द्वारा संपादित कार्यों का मूल्यांकन किया जाएगा और अंत में संग्रहित डेटा का संकलन रिपोर्ट सहित प्रस्तुत किया जाएगा। अब पारिश्रमिक यानी पैसा कितना मिल रहा है, मिलना है, ऑनोरेरियम।
फेलोशिप कार्यक्रम के अंतर्गत चयनित शोधार्थी को पारिश्रमिक के रूप में तीस हज़ार रुपये प्रतिमाह की दर से भुगतान किया जाएगा। शोधार्थी को पारिश्रमिक के अतिरिक्त क्षेत्र भ्रमण हेतु रुपया दस हज़ार प्रतिमाह भुगतान किया जाएगा। साथ ही विभागीय योजनाओं या कार्य कार्यों का अनुसरण एवं मूल्यांकन करने हेतु शोधार्थियों को टैबलेट क्रय किए जाने के लिए रुपया पंद्रह हज़ार एक मुश्त उपलब्ध कराया जाएगा। इसके अतिरिक्त कोई भुगतान देय नहीं होगा। चयनित शोधार्थी को विकास खंड में ही यथासंभव आवासीय सुविधा भी उपलब्ध कराई जाएगी। संबद्धता की अवधि एवं वार्षिक प्रदर्शन मूल्यांकन। फेलोशिप कार्यक्रम के अंतर्गत चयनित शोधार्थी की संबद्धता अवधि नियुक्ति की तिथि से एक वर्ष के लिए मान्य होगी। विभाग की संस्तुति विषय की आवश्यकता के दृष्टिगत एवं शोधार्थी के उत्कृष्ट कार्य के आधार पर इसे सक्षम स्तर के अनुमोदन उपरांत एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। विस्तारित फेलोशिप अवधि हेतु पूर्व निर्धारित पारिश्रमिक के अतिरिक्त अन्य कोई भुगतान अनुमन्य नहीं होगा। कार्यक्रम के अंतर्गत शोधार्थी द्वारा आवंटित कार्य को निर्धारित अवधि में सफलतापूर्वक संपादित किए जाने पर प्रदेश सरकार की ओर से प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। अवकाश, आनुपातिक आधार पर एक वर्ष में बारह दिनों के अवकाश की अनुमति है। चयन की प्रक्रिया, आवेदन पत्रों का परीक्षण, शोधार्थी के चयन हेतु नियोजन विभाग की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाएँगे। आवेदन पत्र के साथ 500 शब्दों के में उद्देश्य का विवरण, स्टेटमेंट ऑफ पर्पस भी अपलोड किया जाना अनिवार्य होगा। प्राप्त आवेदन पत्रों की स्क्रीनिंग हेतु वरिष्ठ अधिकारियों या विषय विशेषज्ञों की एक कमेटी का गठन किया जाएगा। स्क्रीनिंग कमेटी द्वारा निम्नानुसार परीक्षण किया जाएगा। परीक्षण अस्पष्ट आवेदनों को परीक्षण उपरांत हटा दिया जाएगा। डुप्लीकेसी नियंत्रण, एक ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर एवं एक नाम से केवल एक आवेदन ही स्वीकार होगा। अभ्यर्थियों की पात्रता केवल स्नातक यानी न्यूनतम 60 प्रतिशत अंक अथवा स्नातकोत्तर या पीएचडी पूर्ण अथवा थीसिस प्रस्तुत छात्र ही पात्र होंगे। चौथा बिंदु है आयु मानदंड। सभी आवेदन जो 40 वर्ष की आयु के मानदंडों को पूरा नहीं करते हैं अस्वीकार कर दिए जाएँगे। पांचवा, आवेदकों जिनके द्वारा 500 शब्दों के उद्देश्य का विवरण स्टेटमेंट ऑफ पर्पस अपलोड नहीं किया गया, उनका आवेदन अस्वीकार कर दिया जाएगा। आवेदन पत्रों का मूल्यांकन, स्क्रीनिंग कमेटी द्वारा आवेदनों का मूल्यांकन करते हुए निम्नलिखित कार्रवाई की जाएगी। ऑब्जेक्टिव स्कोरिंग 50 अंक। स्क्रीनिंग कमेटी द्वारा निम्नलिखित मानक के अनुसार आवेदकों की ऑब्जेक्टिव स्कोरिंग की जाएगी। स्कोरिंग के मानक निम्नवत हैं। उच्चतम शैक्षिक योग्यता जो है उस पर 25 नंबर मिलेंगे अधिकतम। स्नातक का 15 नंबर, स्नातकोत्तर का 20 अंक और पीएचडी कंप्लीट अगर हो गई या थीसिस प्रस्तुत हो गई है तो 25 नंबर। अन्य विधिक मानदंड 15, प्रतिष्ठित संस्थान से डिग्री तीन अंक, प्रतिष्ठित राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशनों में प्रकाशित शोध कार्य लेख तीन अंक।
राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय संस्थान मंच द्वारा प्रदत्त पुरस्कार तीन अंक, संगठनों के साथ स्वयं सेवा तीन अंक, कोई अन्य विशिष्ट उपलब्धि तीन अंक, प्रासंगिक कार्य अनुभव दस अंक, छः माह से दो वर्ष अगर काम है तो पाँच नंबर, दो वर्ष से अधिक काम है तो दस नंबर, पीएचडी डिग्री की अवधि को कार्य अनुभव नहीं माना जाएगा। योग कुल पचास अंक मिलने हैं और पर्सनल इंटरव्यू के पच्चीस नंबर हैं। अभ्यर्थियों को आवेदन पत्र के साथ संलग्न सभी अभिलेखों की मूल एवं स्वप्रमाणित प्रतिलिपि साक्षात्कार के समय प्रस्तुत किया जाना होगा। शैक्षिक योग्यता का सत्यापन साक्षात्कार के समय किया जाएगा। साक्षात्कार में अभ्यर्थियों के व्यक्तित्व, सामान्य ज्ञान, कार्य के प्रति उत्साह आदि का आकलन किया जाएगा। अभ्यर्थियों द्वारा आवेदन पत्र के साथ प्रस्तुत उद्देश्य का विवरण एसओपी का संज्ञान लेते हुए अभ्यर्थियों को 25 अंकों में से स्कोर किया जाएगा। कुल प्राप्त अंकों के योग के आधार पर अवरोही क्रम में क्रमबद्ध करते हुए शीर्ष के सौ अभ्यर्थियों को योजना के नियम एवं शर्तों के अधीन चयन किया जाएगा। उक्त के अतिरिक्त 50 अभ्यर्थियों को वेटिंग लिस्ट यानी प्रतीक्षा सूची में रखा जाएगा। समान अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों में जिसकी आयु ज़्यादा होगी उसे वरीयता क्रम में ऊपर रखा जाएगा। प्रशिक्षण कार्यक्रम। फेलोशिप कार्यक्रम के अंतर्गत चयनित अभ्यर्थियों को दो सप्ताह का प्रशिक्षण कराया जाएगा। प्रशिक्षण के प्रथम सप्ताह में सामान्य परिचय, जनरल ओरिएंटेशन एवं द्वितीय सप्ताह में कार्यक्रम विषयक प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। उक्त प्रशिक्षण उत्तर प्रदेश प्रशासनिक एवं प्रबंधन एकेडमी उपाम लखनऊ द्वारा दिया जाएगा। प्रशिक्षण में आईआईटी एवं आईआईएम जैसे विशिष्ट संस्थाओं के विशेषज्ञों का लेक्चर भी आयोजित कराया जाएगा। नियोजन विभाग द्वारा प्रशिक्षण कार्यक्रम तथा कोर्स की विषय वस्तु हेतु उपाम से समन्वय भी स्थापित किया जाएगा। अन्य महत्वपूर्ण शर्तें, नंबर एक, मुख्यमंत्री फेलोशिप कार्यक्रम एक पूर्ण कालिक कार्यक्रम है। अतः चयनित शोधार्थी फेलोशिप कार्यक्रम की अवधि में किसी अन्य रोजगार या असाइनमेंट तथा अन्य पूर्णकालिक अध्ययन या कार्य के लिए अनुमन्य नहीं होंगे। दूसरा है, फेलोशिप कार्यक्रम कार्यकाल पूर्ण होने के पश्चात अस्थायी सेवा या रोजगार का आश्वासन नहीं देता है। तीसरा है, प्रत्येक चयनित शोधार्थी के लिए कार्यालय का समय वही होगा जो उस कार्यालय के अन्य कर्मचारियों के लिए होगा। शोधार्थी द्वारा आवश्यकता अनुसार अतिरिक्त घंटे कार्य करने और यात्रा करने की आवश्यकता हो सकती है। शोधार्थी द्वारा फेलोशिप कार्यक्रम में संबद्धता के समय मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट लेकर आएंगे। शोधार्थी के चयन के पश्चात पुलिस सत्यापन किया जाएगा। फेलोशिप की अवधि में शोधार्थी को अपने संबद्धता स्थान पर रहना होगा। शोधार्थी को प्रस्ताव पत्र प्राप्त होने के 30 कार्य दिवस में संबद्ध कार्यालय में योगदान प्रस्तुत करना होगा, अन्यथा चयन रद्द कर दिया जाएगा। आठवां, फेलोशिप की अवधि के दौरान शोधार्थी को किसी भी राजनीतिक आंदोलन में भाग लेने की अनुमति नहीं दी जाएगी। नौवां, जनपद या विकासखंड स्तर पर तैनाती पर शोधार्थी को व्यापक भ्रमण करना पड़ सकता है। प्रबंधन, फेलोशिप कार्यक्रम के क्रियान्वयन और प्रबंधन का काम नियोजन विभाग द्वारा किया जाएगा। शोधार्थियों के चयन में A K T U, N I U A और U P A A M जैसी यानी उपाम जैसी विशेष संस्थाओं का सहयोग प्राप्त किया जाएगा। दोस्तों, आकांक्षात्मक जो जनपद हैं वो आपको के सामने हैं। अंबेडकर नगर है, अमेठी है, बलिया है, बांदा है, महोबा, बरेली, पीलीभीत, बस्ती, संत कबीर नगर, बिजनौर, बदायूं, गाजीपुर, देवरिया, गोरखपुर, कुशीनगर, जालौन, ललितपुर, एटा, फर्रुखाबाद, जौनपुर, संत रविदास नगर, कौशाम्बी, प्रयागराज, महाराजगंज, गोंडा, बाराबंकी, मिर्ज़ापुर, खीरी, हरदोई, सीतापुर, संभल, रामपुर, अलीगढ़, कासगंज। तो दोस्तों इतने हैं और खैर मैं इस पूरे के पूरे वीडियो और पूरी की पूरी सूचना का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप डाउनलोड करके आकांक्षात्मक विकासखंड को भी देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.